Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो कल से लेकर अभी तक सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए बहुत सारे कमेंट्स आए, तो मैंने सोचा ठीक है, पिछली बार भी मैंने आपको समझाया था, इस बार भी बता देती हूँ। बट इससे रिलेटेड कई सारे मैंने क्वेश्चंस देखे कि क्या सेल्फ डिक्लेरेशन लेकर जरूर लेकर जाना जरूरी है। तो जी हाँ, एडमिट कार्ड का फर्स्ट इंस्ट्रक्शन आप पढ़ सकते हैं, आपको लेकर जाना है अगर दिया है तो। एंड सेकंड थिंग कि अगर दिया है तो लेकर जाओ ना, नुकसान तो कुछ नहीं है लेकर जाने में। एक सिंपल सा फॉर्म है, आपने एडमिट कार्ड के साथ लेकर जाइए। अगर चेक हो जाता है तो, अगर आपके पास नहीं रहेगा तो आप क्या करेंगे, ठीक है ना, चेक हो वो दूसरी बात है, बट अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप थोड़ा सा भी मिस्टेक ना करें कि आपको वहां पर स्ट्रेस दिया जाए, इसीलिए आप इस फॉर्म को लेकर जाइए। तीसरी चीज़ कि डाउनलोड नहीं हो रहा, क्या करें, तो आप उसके लिए परेशान मत हो। मैं इस पीडीएफ को जो है टेलीग्राम पे भेज दूंगी, आप वहां से डाउनलोड करके इसका प्रिंट निकलवा कर फॉर्म को भर लेना, ठीक है। तो अब ये सेकंड चीज़ ये आएगा कि क्या ये सभी के लिए सेम होगा जो जो कि आप टेलीग्राम पे भेज रहे हो? तो जी हाँ, ये सभी के लिए सेम है। यहाँ पर किसी के नाम, किसी का रोल नंबर नहीं दिया, आप देख सकते हो सिंपल एक फॉर्म है जो कि सभी को ऐसा ही मिलेगा। तो आप ज़्यादा परेशान मत होइए, आप पीडीएफ को मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा कर फॉर्म भर के अपने साथ लेकर जाना। तो उसके लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम मेरा ज्वाइन कर लेना, उसकी लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। एंड उसके बाद से सबसे मेन चीज़ है कि इसको फिल कैसे करें। मैंने बहुत जगह देखा कि बहुत से लोग बोल रहे हैं टिक कर दो इसमें, ये जो बॉक्स दिया गया है, कुछ लोग बोल रहे हैं क्रॉस कर दो। तो चलो मैं बताती हूँ। कोविड के समय से ये फॉर्म आ रहा है और हमारा तो एग्जाम ही था कोविड के समय पे। अगर मैं ऑनलाइन पेपर की बात करूं तो सभी को ये वहीं से उसी समय से फॉलो करना है। देखिए ये सेल्फ डिक्लेरेशन है 2023 का है और यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है, पढ़ लीजिए ध्यान से कि I hereby declare that I don't have any of the below listed symptoms. मतलब कि मैं ये डिक्लेयर करता हूँ या करती हूँ कि इन सभी में से मुझे कुछ भी नहीं है। तो क्या करेंगे आप, टिक करेंगे कि क्रॉस करेंगे? तो ध्यान से सुनिए, आप स्टेटमेंट ही पढ़ लो ना कि इसमें से आपने डिक्लेयर कर दिया कि इसमें से मुझे कुछ भी नहीं है, तो कुछ भी नहीं है इसका मतलब क्या होगा कि आपको इन सभी बॉक्स में ऐसे टिक करना है, क्योंकि ये आपने डिक्लेयर किया है कि मुझे कुछ नहीं है। अगर आपको कुछ है तो उस केस में आप क्या करते, आप यहाँ पे मान लो आपको फीवर है तो आप ऐसे क्रॉस कर देते, बाकी तो आप टिक ही करते ना ऐसे, ठीक है। तो मैं आपको एक सजेशन देना चाहती हूँ कि ना तो आप क्रॉस मत करना, चाहे आपको फीवर है, चाहे आपको कफ है, चाहे आपको कोल्ड है, कुछ भी है, क्योंकि आपको पेपर देना ही है, तो आप क्रॉस करके क्यों बाहर निकलना चाहते हैं, ठीक है। इसका मतलब सिम्टम्स, इसका मतलब ये है कि कहीं आपके अंदर कोई सिम्टम्स तो नहीं है कोविड नाइन्टीन वायरस का, इसीलिए तो आपको सिंपली सा क्या करना है, फॉर्म को डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा करके यहाँ पर ऐसे टिक कर देना है, बस। ब्लू ब्लैक किसी भी पेन से खुद से फॉर्म भरना है ये, ठीक है। तो आप प्रिंट निकलवा कर जब घर आएंगे उसके बाद से एडमिट कार्ड सामने रख लेना, then blue या ब्लैक पेन किसी बॉल पॉइंट जो पेन आता है उससे आपको यहाँ पर ऐसे टिक कर देना है। टिक करने के बाद नीचे आना है और यहाँ पर क्लियरली यही लिखा है कि आपने ये सर्टिफाई कर दिया कि मुझे कोविड नाइन्टीन वायरस नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया। अब नीचे है देखिए, यहाँ पर आपका जो भी एडमिट कार्ड में नेम है वो आपको फिल करना है, रोल नंबर फिल करना है, आपका डेट ऑफ एग्जाम बीस को है तो बीस अगस्त डेट ऑफ एग्जाम लिखिए। Exam centre name, centre name तो पता चल गया होगा, और एड्रेस वो भी यहाँ पर फिल कर दो। ये सब कुछ घर से ले भर के जाना है, ये नहीं कि वहाँ पे आप जो है हड़बड़ी में सब कुछ कर रहे हैं, ऐसा मत करना। सिग्नेचर और अपना खुद का सिग्नेचर भी यहाँ पे कर दो, ठीक है। उसके बाद से नीचे देखिए लिखा भी है कि the candidate must fill up the above self declaration and keep the same with her, मतलब फिल करके अपने साथ रखो इसको। ही या she must show the declaration at the time of entry in the examination centre, ये आपको दिखाना होगा जब आपकी सेंटर पे जो है एंट्री होगी। तो देखिए कई जगह क्या होता है ना कि एग्जाम में वो लोग चेक नहीं करते हैं, बट बहुत से ऐसे सेंटर हैं वो जो जो चेक भी करते हैं, बिना चेक के आपको अंदर नहीं जाने देंगे, ठीक है। फिर आप जाएंगे कहीं से निकलवाएंगे, आपका बहुत समय बर्बाद होगा। तो इसी में जो है भलाई है कि अगर मिला है तो सेल्फ डिक्लेरेशन को क्या करो, मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लो। सभी का सेम है तो सभी को सेम ही लेकर जाना है, तो ऐसा नहीं है कि आप बार बार CTET पे जाकर ढूंढे, उतना समय नहीं है आपके पास। उसके बाद से आपको मैंने बता दिया है कि टिक करना है ऐसे, क्योंकि इसका मतलब क्लियर होता है कि I have, मैंने ये डिक्लेयर कर दिया कि मेरे को इसमें से कुछ नहीं है, तभी तो मैंने टिक किया है ना। तो बस इतना ही सिंपल सा काम करना है। उसके बाद से आप इसको अपने साथ लेकर जाइए, ठीक है। तो ये सिंपल सी चीज़ें, आपको परेशान नहीं होना है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.